कि एंका सुरेश और पूजा दंगी यह क्या वेजरों भाई दंगी तिलीब राजकुमार तिवारी सबके कमेंट आ रहे हैं जो भी बच्चे जुड़े हैं मुझे सबके कमेंट दिख रहे हैं ठीक है तो बच्चा आगे बढ़े हैं मुझे लग रहा हं फंडर्ड बच्चे का नियम बताया था ना कि आरेक्टर करना आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो इस को कोई समस्या तो है नहीं तो देखो नाइन का पावर आपस में किया होता है न हम करें का जाता है ये इसकी जो तो दो गुड़ा आपका 3 से 3 हम सकते रोट कंगर gwोजे को आपने साथmusic 7 can आईगा समाज में को समझ में बढ़ते हैं रखें फिर इसको है रखें हटाएं आप सभी इतने भी बच्चे जुड़े हो फटा-फट इसे वाट्सप पे सेयर करके आओ नहीं तो कलास चलेगी नहीं जानलो हम नहीं पढ़ाएंगे अभी 100 बच्चे नहीं हुए है फटा-फट सेयर करके आओ ऐसे मजा नहीं आ रही जानलो क्योंकि आप लोग क्लास पो ना लाइक कर रहे हो ना पढ़ाएंगे और तो यह कहना ना पड़े आप लोगों के बी उसे ले के चलें कुछ आप करें कुछ हम करें मिल करके देश को आगे बढ़ाएं कि जलो हर्टी टू हर्टी टू हर्टी टू इसकी पावर है टू अपान फाइव तो बटा पाँच इसका उत्तर कितना आएगा कोई बताए जरा सोच के फटा-फट अंसु यादो भाई सभी जल्दी से बच्चे देखो यार यहां पे कहना और टाइम बेस्ट करना बिल्कुल अच्छा नहीं है आप सभी जितने भी साथी जूड़े हो अपने दोस्तों को वर्टसप ग्रूप में सेयर कर दो फेस्बूक पे टुईटर इंस्टागराम जहां जो भी आप चल लाते हो वहां पे भेज दो सेयर कर दो जितने ज्यादा बच्चे जूड़ेंगे उतनी बेहतरीन कलास चलेगी हमारा भी दिल करेगा अंदर से पढ़ाने का कि मैं आपको पढ़ाऊं हां समझ रहे हो ना हम चलो मैं थोड़ा सा बेट कर रहा हूं आप लोग सेयर करके आओ तब तक इसका अंसर बताओ जिनको समझ में आ रहा है इसका उतर दें और जो बच्चे सेयर नहीं किये फटापट सेयर करके आए गनेश बर्मा बोल रहे है सर इससे पहले यूटूब पर पढ़ी कलास देख लें हाँ बिल्कुल अगर इसके पहले की कलास देख लोगे तो और अच्छी बात है नहीं देखोगे तो फिर कोई बत नहीं है जल्दी करो भाई या देखो मैं रुका हूं कि सभी सेयर करके आओ सो के उपर करो जल्दी दिमाख मेरा खराब होगा ना तो मैं बंद करके चला जाओंगा अभी तुरंट जान लो हंड्रेड के उपर अभी नहीं जा रहे बच्चे नहीं पढ़ना चाहते तो मैं क्यूं प क्लाफ 9 की मैं जिनको जिनको पढ़ना आके देखो लाइब विल्कुल फ्री इसमें एक फूटी कावडी नहीं देना तुम्हें चलो कि इसका थर्टी टू का पावर टू अपान फाइफ अब यहां पर आप लोग समझो थर्टी टू को निक सकते हैं बच्चों दो का घХाथ की रूप में लिख सकते हैं तर्टी टू को हम दो का घ्ठ पांच लिख सकते हैं कि निप हैले बताव मुझे जल्दी हर कोई बताए देखो बच्चा इधर साइड में समझो अगर मैं 32 का आप से फैक्टर करनी को बोलूँ तो आप लोग कर लोगे बड़े प्यार से देखो ये दो से काटोगे 16 आएगा फिर 2 से काटोगे 8 आएगा फिर 4 आएगा फिर 2 आएगा और फिर 1 आएगा इस तरह से हो रहे हैं दो-दो के रूप में ना आची तो हो रहे ना तो 32 को हम लिख सकते हैं दो कगात पांच इनको अलग कर दो इनका काम अलग है इनका काम अलग है यह इधर अलग है ठीक है इसमें किसी को कोई confusion नहीं होनी चाहिए यह question अलग था यह अलग है तो बच्चा जब इसक 35 की जगा पर मैंने इसको लिखा है यह दोई बटा पांच ऐसे लिख लिए तब को समझ में आना बच्चा देखो आप लोग सेयर करो ना तो पांच सो हजार बच्चे भी जूड़ जाएंगे मुझे पता है देखो 75 का दूना बच्चे हो गए ना तेड़ सो हो गए तुरन लेकिन अगर मैं थोड़ा फट टाइट ना करूँ तो तुम लोग बूल जाते हो फिर ऐसे मज़ा नहीं आती ना यार देखो आपको लोगों को भी समझ के चलना है हमें भी समझना है तब ही कुछ होने वाला है चलो तो अब ये दो कघात ये पांच और कोश्टा खोल दो ये दो बटा पांच इसके साथ में आ जायागा ऐसे पांच से पांच कट गया तो भाई ये दो कघात दो हो जायागा बाबू दो कघात दो का मतलब क्या होता चार इस तरह से आपका फोर क्या हो गया आंसर हो गया लिखते चलो आप देख रहें क्लाफ नाइन्थ की एंसी आर्टी मैथमेटिक्स बिल्कुल फ्री लाइव सामके साथ बजे से रात के आठ बजे के बीच में देली देख सकते हो सटर्डे को टेस्ट होगा इस बात को पने दिमाग में जेहन में वसा लेना क्योंकि पढ़ सबको आ रहा है ना बच्चा तो चलो फिर फाइस्टेंड सीकेंड पार्ट हो गया आपका कुश्चन नंबर दूसरा एक्सरसाइज 1.6 तो थार्ड पार्ड पे आ जाओ देखिया आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है बिल्कुल इमानदारी से पढ़ना है मैत में हम गारंटी लेते हैं आप टाप करोगे पूरा का पूरा पूरा अंक पाओगे लेकिन उसके लिए इमानदारी से पढ़ना होगा यह नहीं कि चारो तरफ इदर उदर करोगे ले में पेलिंका कर लिते हैं तो क्या करेंगे बता है इनिवन आनंद डांत निकाल रहा है थीर हो अ मक्यक्व कभी कवी दुल लिया करो है जiao को हम लिख सकते हैं बैच्चा दोवोग् backward Egg इंधर घृज्च अ इस क्य पयो गश्टीं की जगहां पे हम एतना लिख सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं वो समझो सोला की जगा पर इसको लिद सकते बच्चा तो ये कोश्ठक के बाहर तीन मटा चार यह हो जाएगा दो कि घाद चार गुड़ा यह तीन बटा चार चार से चार कट गया तो कघा तीन पराबर दो दुना चार दुना आठ इसका सही आंसर किसी ैंगी ने बताया है फूजा दंगी ने बताया है सूरज सरोज अभिशेक सिवं सुमित पाल और बंबं सर्मा जस्विंद्र सिंह यह सबी नाम है इतने इतने खतरनाक खतरनाक नाम है जो मैं बोल रहा हूं चलो तो प्रिय बच्चों आप मैंसे जो भी नए-ने बच्चे ठीक है और मैं सामने से अगल बगल होता हूं तो आप स्क्रीन साट ले लो इसक्रीन साट ले लो फटा-फट अलो कि हाँ बताई यह क्या समस्य है तो ठीक है आप इंतिदार करिए आप रात आट बज़े फोन करिएगा ठीक है तो हो गया इतना चलिए देखिए इसी में मुझे बहुत कुछ हर जेस्टमेंट करना पड़ता है मिटाऊं संकेत बच्चा कमेंट आ रहा बेटा तुम्हारा कमेंट आ रहा है इसको लिखो यह बता इसका चौथा पार्ट कर लोगे सभी बच्चे एक सूर में जबाब दो क्या यह कुश्चन आपकी क किताब में मिल रहा है अगर नहीं मिल रहा है तो मैं उसकी दवाई बता रहा हूं तुम्हें टेंसन मत लेना एक भी प्रकार का कोई भी बोर्ड है चाहे आप यंपी से हो यूपी से हो जहरखंड से हो बिहार से हो केरल करनाटक मद्धेपरदेश कहीं से भी हो लेकिन इंड आप अपनी दूकान चलाने के लिए ठीक है चलो तो जिनके मैं नहीं मिल रहा है वह क्या करेंगे मैं उनके बारे में बात करूंगा पहले आप आगला लिख लो तब दिनके किताब में नहीं मिल रहा हम उनके बारे में बताऊंगा भी सुनो देखो बच्चा सुनो तुम सुनो इधर इसको लिखो पहले इसका आइसर ना आएगा माइनस 1 अपान 3 गर गर चाहिए माइनस 3 लिखो तुम और चाहे ऐसे लिखो ऐसे हैं दोनों का मतलब एक है चाहिए इसके सामने माइनफ लगाओ चाहिए इसके खोपड़ी पर लगाओ लेकिन अगर नीचे लगा दोगे तो फिर वह अलग हो गया ठीक है समझ रहे हो न तो बच्चा जिनकी किताब में ने मिल रहा है उनको यह समझ के चलना है कि संख्या पद्धती एक ही है निय की बजा तीसरे में है चौथे में है तो अपच नहीं होगी पलट नहीं जायेगा हां हजम हो जायेगा ठीक रहे है तो इसलिए सीखो केवल चीजों को समझो आप अपना कुश्चन खुद से कर लोगे जैसे उधारन के लिए मैं बताऊं हमारी एंसी आरटी में सोला का घात अब तुम्हारी किताब में मालो 64 का घात इसमें पांच बटा आठ है तो क्या तुम नहीं कर पाओगे बोलो अगर नियम यह तुम सीख गयो कैसे हुआ था तो तुम इसको भी तो कर लोगे ना इसलिए नियम सीखो कुश्चन के पीछे मत पढ़ो हाथ दो कि हमरे में नहीं मिल रहा है तुम मरे में तो पांच लिखा हमरे में तो तीन लिखा है तो यह से फोपडी पीठते रहोगे मिलने माला नहीं है चलो आगे बढ़ें अब को समझ में आ रहा भई विसाल कुमार परजापति तो देखो बच्चा इसकी घात जो है वह माइनस में लगी है मैंने बताया था कि अगर कहीं A का पावर माइनस का यम लिखा है इसका मतलब ये होता है बोलो बताया था कि नहीं सभी बच्चे बताओ जो बच्चे कलास देखें उनको मालूम है जो नहीं देखें ललू लाल भी आएं इसे ताक रहें उनकी तो बाती अलग है यह मैंने बताया था अगर माइनस में कहीं घात लगी इसका मतलब वो नीचे का पार्ट है उपर गया है ठीक है और हाँ अगर कहीं ऐसे है एक पावर माइनस यम है इसका मतलब यह दबा के नीचे रखा गया इसको उपर ले जाओगे ते पलस हो जाएगा अब मतलब समझो यह घातांग का नियम है बच्चा ठीक है क्या है यह यह घातांग का नियम है भाई पांडे जी आ रहा समझ में काजल कुमारी कमलेस सबको समझ में आ रहा ना चलो देखो अगर तुम यह कहानी सीख गए हो तब मुसीबत कौन सी है हां मुसीबत तो कोई होनी ने चाहिए फिर ददा हां अरे मुह दूल के बैटो माची लग रही कुछ लोगों के मुह में हां मुह दूल के बैटा करो साब सफाई से तो समझ में आया गाई इसे नहीं चले आगे बढ़े देखो समझो कौन का आज नहाया नहीं है । इमांदारी से बताना जब से करोना आ गया न तुम लोग को बड़ी मजा है इसको पांच की घात तीन एक बात बताओ 125 को हम पांच का घात तीन लिख सकते हैं कि नहीं बोलो लिख सकते हैं कि नहीं संकेत कुमार मुझे लग रहा नहीं नहीं आया बहुत मुव बना रहा है इसको लिख सकते हैं न लिख सकते हैं पांच का घात तीन न तो भईया देखो यहां पर पांच का घ यह तो मैं ऐसे लिख दिया इसके अलामा जो इसकी घात लगी है माइनस वन अपांथरी इसको ऐसे रहने दो कुछ मत करो बिल्कुल मत छेड़ो इसको अब नीचे बढ़ो तीरे-धिरे खिसकते रहो नीचे की तरफ को आते रहो समझते रहो बच्चा अब यह पांच का घात तो तीन था यह गुड़ा में है माइनस का वन अपान थ्री यहां से तुम समझो यह तीन से तीन कट गया खतम हो गया तो पांच का घात माइनस का एक है अब देखो बच्चा अगर सिर्फ पांच की घात एक होता तब तो हम एक को मारते दूइट उदर चला जाता उनसे कोई मतलब नहीं था मतलब अगर यह सिर्फ माइनस ना होता तो हम इसका उत्तर पांच लिख सकते थे इसमें कुछ नहीं करते लेकिन यहां पर तुमें समझने लायक है अगर चिन यहां पर माइनस बचा है तब तुम इसको ऐसे आसानी से नहीं छोड़ सकते हो अंबव नहीं है इसको छोड़ना आसानी से तो बच्चा हो अगर यह माइनस लगा है राजा तो इसका मतलब यह है आगे देखो यह एक बटा पांच है बस अगरे खोड़ी अब घात लगा दो तब वो कुनों फरक नहीं पढ़ने वाला है तो चाहे तुम एक बटा पांच लिखो चाहे आईसे लिखो यह मतलब एक कहा है सब का है इसको एक बटा पांच लिख दो सीधा-सीधा अच्छा उतर मलो मिला लो ददा आ रहा है कि नहीं मिला लो मिल रहा है ना मैं आगे से हट जा रहा हूँ छापो फटा फट इसक्रीन सार्ट ले लो चाहे छाप लो मैं आगे से बगल हो गया हूँ कुछ सिकेंडी के लिए बच्चा जल्दी करो जितने भी हमारे नए खिलाडी जुड़े हैं वो जान लें ये प्रोग्राम सामकु साथ से आठ के बीच लाइब होता है रोज याद रख रहे हैं बाद में नहीं पढ़ पाओगे बटा साथ बज़े से आठ बज़े के बीच तुम्हें जुड़ना ही होगा जुड़ने के बाद तुम्हारा काम है कि सेशन को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करोगे एक दिन सब्सक्राइब होगा दादानी रोज करो एक दिन होगा क्लास रोज लाइक करोगे सेयर रोज करोगे सब्सक्राइब सिर्फ एक रोज करोगे बास जिस दिन आये हो चलो अगले कुश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं विसाल सिंग समझ में आरा बेटा कुछ तुमें कुछ गुजारा कि ना गुजारा है चलो इसको मिटाता हूं फिर अब यह बता इसमें कोई और पार्ट बचा है क्या अब आई देखो जो सीवेसी बोर्ड वाले बच्चे हैं चाहे वो दिल्ली से हैं चाहे वो महराश्ट्रा से हैं अंपी से हैं मुंबई से मतलब कहीं से बही हैं उनके बुक में कुश्चन सेम हमारे जो हिंदी मेडियेम वाले हैं उनने लिखा है मान हैं इसे बैलू बैलू ऐसे लगाना है करना सब वही है चलो इंग्लिस मीडियम या हिंदी मीडियम सब का वही है लाला राम चौधरी ऐसा कैसे हो सकता है कि चौधरी का कमेंट ना आए तो कलास का कोई मतलब भी नहीं चलो अब तीसरे कुष्चन पर चलो सभी किताब पहले पढ़ो कुष्चन पढ़ो चलो एक ठपढ़ मारें जान लो चलो पढ़ो देखो कुष्चन जितनी बार पढ़ोगे उतने समझ में आएगा कुछ ऐसे नलायक होते हैं जब हम पढ़ाते थे रोड रोज ही बोलते हैं अब इसमें तुरंट कुष्चन पढ़ता था और जो नहीं पढ़ने वाला ना वह तो कुष्चन हो गया फिर से लगाएंगे तो फिर से चापेंगे तक तक फिरी हो गया कहीं काना पूसी कर ले कुछ उसे बात कर ले कहीं उसके पर चॉंक दे मतलब कुछ नहीं कुछ तू का पावर है हथवे समीटाव एक पड़ेगा है तू अपान थ्री इसके एकदम खोपड़ी पर है याद रखना चुरकी को पर लेकिन थोड़ा कम अच्छा लग रहा है न ऐसे नहीं लिखा जाता बाप बेटा बराबर नहीं बाप का आकार बड़ा होना चाहिए बेटा देखो समझो कैसे तो का घात क्या है बच्चा दूई बटा तीन तो तुम घात को छोटा लिखो यह नहीं कि दूई अगर यह तना बड़ा है तो घात को इतना बड़ा लिखो नहीं इंटू तू का पावर वन अपान फाइब ऐसे हैं इसका आंसर कोई बताएगा क्या मुझे पूनम सिंग निव इस्टूडेंट है बिल्कुल आप पुराने हो जाएंगे कल से आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और साम साथ बज़े लाइब आईए तेली लाइब आईए ब पढ़ो चाएना पढ़ो जाओ अपना बला करने हां तो यह बात है तो देखो अगर इमांदारी से पढ़ोगे भाई नाम होगा क्योंकि हम लोग नाइंथ में हैं अगर टेंथ में पढ़ रहे न तो बहुत सारी उमीदे हैं घरवालों की माबाप की और उसकी उसकी ना उस कोई उत्तर बताएगा कम लेस हम अच्छे लग रहे हैं चलिए बहुत-बहुत थैंक्यू कम से कम किसी को तो अच्छे लगे वह से जिंदगी में किसी को अच्छे लगते नहीं आज ही लग रहे हैं आपको पहली बार देखो कुईस्चन कौन सा यह मुझे देखने दो करना है तो बच्छा जब आधार बराबर होता है बिटा मैंने आपको एक नियम मताया था फिर से उसे याद करो अभर और एंटु एक अपावरीचन हो तो मैंने बताया अगर आधार समान है तो गूड़ा करने पर घाते जुड़ जाते एक नया प्रोडक्ट lanche करती है कि कि देख चलो कि इसमें भी क्या हो गूड़ा करने पर घाते आपस में जुढ जाएंगी तिक है अब पसमी जूड़ जाएंगी बच्चा अफलाइन क्लास फिरी में नहीं होती बैटा अफलाइन क्लास का बहुत महेंगा चार्ज है आनलाइन में पढ़ो तुम फिरी ठीक है तो दो का घात यह हो जाएगा दूरी बच्चा तीन और पलस एक बच्चा पाँच चलो समझो आगे अब इसको जोड़ो पांच दुना दस तीन एककम तीन तो यह दूरी का घात कितना हो जाएगा भाई 10 प्लस 3 और 3 पचे ये 15 समझ रहो ना आप जिनको भिन हल करनी नहीं आती उनके भगवानी मालिक है उनों तो मैं क्या बताऊं वो नहीं कर पाएंगे ये 13 बटा 15 ये उत्तर आएगा जो का घात 13 बटा 15 पूजा आरा समझ में साइन्स की कलास तो बहिया कल से मैंने रख दिया है 15 तारीक से सुबह 7 बजे अब भगवान से बिंती करो कि मैं सुबह 6 बजे उठ जाओं सोके तब तो साथ बजे आपकी कलास चलेगी मेरा दिल बहुत धड़क रहा आच कि कल अगर मैं 10 बजे सो के उठा तो बच्चे मुझे बहुत घरी आएंगे समझ रहे हो ना आज हम जल्दी सो जाएंगे वैसे 12 बजे तक सो जाएंगे तो उठ जाएंगे देखो यार रात में अगर सोने में मालो तीन चार बज़ गया तो आदमी कितना बज़े उठेगा सो जितना टाइम उठना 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 तो सो रहे हैं तो उठेंगे कर आरी से चल और तुम इह मत सोचना कि हम्ही आठी बजे सो जाते तो म Украї जैसे 10 बजे उठते हैं अब आन्प जल्दी उठना यह नहीं अगर्ते ही नहीं कि लेटें नहीं नहीं आउội हैं बैठ céu नहतए नहीं पतुर कि लrée कर चल लेत नहीं कि दॉन DAY लो कि इसको चाप लो कि सौंबीर सर्मा कि इंटरनेट पूर है वह इर्फान अनसारी बोल रहे हैं बेटा पूर है तो का करें मिटाएं हो गया कहानी खतम न अगला चलो देखो इसको बात में देखते रहना इधर साइड में बढ़ो वैसे बीचो बीच में लिखें तो अच्छा रहेगा दो लाइन में लिखना ठीक नहीं है एक बात बताओ सभी को समझ में आ रहा है बोलो यस जिनको नहीं आ रहा वो लिख के कमेंट करें तो मुझे पता चले किसको आ रहा किसको नहीं आ रहा है सबको आ रहा हैं जो बीच में जुड़े हैं कल कलास नहीं देखे हैं उनकी तो हमारी कोई गारंटी नहीं है जो डेली देखेंगे उनकी हमारी गारंटी होगी और जो बीच बीच में जुड़ेंगे ऐसे मेहमान की तरह उनकी हमारी कोई गारंटी नहीं हो पढ़ें या ना प एक सिकंड रुखजा दादा एक सिकंड रुखजा थोड़ा सा रुखजा भई थोड़ा सा रुखजा अगला क्या है आप लोग इसका अंसर मुझे बताओगे तब हम कुछ बताएंगे तुमें चलो एक वटा तीन इक पार्ट है और इसका पावर है वटा अगर पढ़ना है तब और बहरे से इसकी घात लगी है साथ इसको कितने बच्चे कर लेंगे सभी बच्चे एक बार कोशिज करके देखो अपनी तरफ से कर लोगे की नहीं हाँ जल्दी देखो फटा फट चलो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी जल्दी फटा फट बताओ कितना आएगा कितना है का कोई कर लेगा कि देखिए मैं बताता हूं यहां पर समझो देखो अगर आप लोग कोशिस नहीं करोगे तो कुछ होने वाला है नहीं देखो समझो यहां पर कितना आएगा देखो बहुत से बच्चे बता रहें जैसे संकेत बता रहें ठीक है आप लोग कि मत सोचो कि मतलब नहीं आ रहा है या फिर हम नहीं कर पाएंगे कोशिस करो आप लोग कोशिस करो ठीक है अगर कोशिस नहीं करोगे तो कुछ होने वाला है नहीं देखो मैं बताता हूँ एक मिनिट जड़ा सोचो इसको करना कितना आसान है सिंपल सा है बेरी सिंपल सा है इसका आंसर जो नहीं बताएगा ना बहुत बड़े गते हो तुम लोग एक बार कोशिस करके तो देखो नहीं चलो फटा फट बताओ जल्दी करो जल्दी जल्दी एक बता बतार जेह तो घाता अंकब कर नियं आपान एकम पावर यऽू जब करो इन पान अब मैं में रधी है हैं मतलब यह भिन्न खतम हो जाएगी यह फ्रेक्षन खतम हो जाएगा उसके बाद जो ऊपर इसके साथ लगा एको पड़ी पे उसको वैसे रहने दो अब गुड़ा कर लेंगी घात घात का तो तीन का घात माइनस एकाईस हो जाएगा पस यही तो उत्तर हो जाएगा ना अब इसमें कौन सी आफ़त है तुम लोगों को बोलो समझ में आया देखिए अगर आप कांसेप्ट समझ के चलोगे यह इसका रूल है में यह घातां के नियम का क्या है सूत्र है अगर कोई भी फ्रेक्शन रूप में ऐसे नंबर दिया है मतलब पूर्ड संख्या है उसकी घात कु समझ लो बच्चा अगर यह ऐसा है हां ऐसा अगर यह माइनस में अगर यह उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा खतम यह इतना हो जाएगा यह चीज आपको समझ के चलना है सुजीत चौहान आरा समझ में राज विसाल सिंग समझ में आ रहा भाई मनीज दूबे सब को तो बता दो जल्दी से चलो किसी को कोई परिसानी इसमें तो बताओ जल्दी बोलो किसी को कोई आफ़ात मुसीबत हैरानी परिसानी नहीं ना काप लो फटा फट चलो आसीस अनीस दिख्षा एजुकेशन गेमिंग हिमानसु मुकेश भीजय ठीक है देखिए जो टाइम से जुड़े होंगे उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी जो लेट लपेट आएंगे ना उनको बड़ी मुसीबत होगी तो उनके हमारी जो है ना कोई लोग बताओगे मैं नहीं बताओगा अगर पड़ना चाहते हो तो कोउसिस करो एक बार खुद से तो कोउसिस करो ना खुद से कोउसिस नहीं करोगे तो मज़ा नहीं आएगी बिलकुल जान लो एक मिनेट कुष्चन देखने दो मुझे 11 का पावर एक बटा दो है रेड कलर में दिख रहा है क्या भाई 11 का पावर एक बटा दो नीचे है 11 का पावर एक बटा 4 इसको कौन कौन कर लेगा कौन कौन कर लेगा इसको देखो मुझे लग रहा 15 सिकेंड का रोक लगाया मैंने तब ये बच्चे इतना थमें यह तो यह क्या है भाग करने पर घाते घड जाती है मैंने बताया है आधार समान हो तो भाग करने पर घाते घड जाती है भात करने पर गाते घड जाती हैं तो बच्चा यह हो जायागा 11 का पावर एक बटा 2-1class चार में जब इसे तुम हल्करोगे तो ग्यारा का पावर चार-2 ग्यों भए चार का एक कंचारल doen कमज़र एक नए कंचार और यह चार ऊ ये चार दूना आठ होगा उस हिसाप से ठीक है ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं आठ होगा यहाँ पर चार बचेगा क्योंकि मैंने क्रास मल्टीपल किया था तीरचा गुड़ा किया था न हो गया जल्दी से इसको लिख लो अगर इसमें किसी को कोई परिसानी है तो बता दो देखो भाईया अगर आपको भिन हल करना नहीं आता फ्रेक्शन नहीं आता छोटी-छोटी तब फिर मज़ा नहीं आएगा जल्दी करो फटा फट हो गया हो गया नरेस आरा समझ में हरीस जल्दी बोलो छाप लिए चलो छापो मैं सामने सहड जाता हूँ जल्दी करो चलो अगला इसमें का नेक्स्ट पार्ट देखो ध्यान से भाई परांजल तिवारी आरा समझ में चंद्रमा सिंग यादो आरा समझ में तब को समझ में आ रहा है चलिए तो अगला बढ़ते हैं आगे की तरफ में अभिसेख बिजय संकर बिसाल चाप लिए चापने में तुम बहुत तेज हो बेटा चाहे तुम्हें समझ में आये या ना आये लेकिन चापने में तो तेज हो चलो देखो अगला इसमे का लाश्ट पार्ट इसमे का लाश्ट पार्ट है सेबन का पावर वन अपान टू इन्टू एट का पावर वन अपान टू क्या है एट का पावर वन अपान टू एट का पावर वन अपान टू चैनल जो सब्सक्राइब नहीं करे होंगे वो कमेंट नहीं कर पाएंगे जो चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे वो कमेंट नहीं कर पाएंगे जलो जल्दी करो तो भाईया जो नहीं कमेंट कर पा रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लें ठीक है जलो जल्दी करो देखो इधर साइड में समझो इसमें क्या है आधार अलग-अलग है न बेटा ये में तुम्हें गातांग का नियम बताया था ये तुम्हें बताया था बेटा ये बताया था न बच्चा बोलो बताया था न बताया था न इसमें आधार अलग-अलग है गाते समान है तो ऐसी इस्तिती में इनका आपस में ये गुड़ा हो जाता है आपस में ये मिल सब्सक्राइब नहीं करें उनका कमेंट नहीं आएगा मैं कमेंट देख रहा हूं प्रण्जु देवी आरा समझ में रगुबीर कुमार सबको समझ में आ रहा ना बच्चा जलो ठीक है ओके गुड ठीक है ठीक है बेरी गुड बेरी गुड यह समझ में आया कि नहीं उत्तर माला मी लालो देखो यही आ रहा ना बच्चा यही आ रहा कुछ दूसरा तो नहीं आ रहा ना छापलो चलो मैं साइड हो जाता हूं यह मुख्य नियम है घात आंक का अगर आधार अलग अलग है घात बराबर है तब इसका नियम है कि जो आधार है उनका गुड़ा हो जाएगा और घात बाहर लग जाएगी ब्रेकट के बस यह नियम है अगर तो समझ में आ रहा है पूनम सिंग पाजल पल्राम गुर्जर रभी संकर चिराग सब को समझ में आ रहा है तेज सिंग डलो ठीक है तो बच्चा यह खतम हो गया बैया एक्सरसाइजी खतम हो गई पूरा चैप्टर है खतम होगा तो क्या टाइम बहुत ज्यादा रहा है में अभी और खतम हो गया खतम हो गया अब मैं तुम लोगों से कुछ पूर्चण पूछुंगा यह चैप्टर खतम हो गया अब मैं कुछिफटर पूछूंगा जालो कुछिचण पूछूं पहला कुछिच्ट्न बताओ आप सभी बच्चें बोलना हाँ या नहीं जल्दी करो किया परतेक वास्तविक संख्या पर्मिय संख्या होती है बोलो हाया नहीं कल बहुपद पढ़ाएंगे नया चैप्टर पढ़ाएंगे बहुपद आज आपका ये चैप्टर खतम हो गया पूरा पहला एक्सरसाइज का सारे कुश्चन सारे बार्ट हो गए जो नहीं पढ़ाया गया है चैनल पर वीडियो उपलब्द है सारा कलास प्लेईलीस्ट में जाओ वहां पर तुम्हें मिल जाएगा सब देख लेना ठीक है हैँ हां प्लेइलीस्ट में जाओ वहां पे सब मिल जाएगा पूरा देख लो अच्छे से पढ़ लो यहाँ राज और को इन नहीं हो सकती है वास्तवीग संक्या में जितना अधिकार पर यह कभी है जैसे एक माबाप के अगर दो संताने हैं तो दोनों का बरावर बरावर हिस्सा होता है ऐसा नहीं फलाने को सब दे दिया अगले को जुर्रे रख दिया ऐसे नहीं होने वाला है समझ रहे हो न हूँ देखो समझो फिर इसका आंसर है गलत क्योंकि क्योंकि क्यों गलत है देखो मैं थोड़ा रिपीट कर रहा हूं पीछे का जो पीछे अब तक पढ़े वो बच्चा उसको थोड़ा रिपीट करना हूँ समझो ऐसा इसलिए है क्योंकि जो वास्तविक संख्या होती है वह बेटा पर्मिये संख्या धन अपर्मिये संख्या दोनों मिलाके बनती है जैसे आप गुलाब का फूल देखे हो लोग किसी में नहीं कुछ अच्छे होते हैं इसका मतलब यह नही Tale अच्छे हिए हम दिख रहे हैं इसका मतलब हमझा है सीथे साथे नहीं है जैसे तुम देखरे हो सैंज़ रहे ही हो नाम समंझ गया तो वास्तविक संख्या जो है वह पर्मिये और आपर्मिये इंगलिस मीडियम होले समझ लें वास्तविक संख्या को बच्चा REAL NUMBER बोलते हैं REAL NUMBER रेफनल और एरेफनल दोनों को मिला के बनती है एक और कुश्चन अगला सुनो यह बताओ क्या परतेक REAL NUMBER वो स्वारी, REAL NUMBER तुमारों गोली क्या परतेक रेफनल नंबर रियल नंबर होती है इसका जवाब दो हा या नहीं या परतेक परमिय संख्या वास्तविक संख्या होती है मज़ा आ रही न तुम लोगों को बिल्कुल मुझे लग रहा है मज़ा आ रही सही बोल रहा हूं मैं ऐसी बात नहीं किसी को आप बोर्ड पर देखोंगे आंलाइन देखोंगे लाइब देखोंगे आपको लगए बड़ा अच्छा है यह बड़ा सीधा साधा लग रहा है बोला बाला है ऐसे होता नहीं देखें चलो मैंने यह पूछा इसका तुम लोगे बता लिया आप मैंने दूसरा सवाल को पूछा या पर्तेक रेफनल नंबर ईबर्ी रेफनल नंबर सैह परतेख परमीय संख्या वासतविक शंक्या हो सकती है हूं ए नहीं हां या नहीं दिवम, अंस, प्यूस, चिराग, अमीना, चेतन, अदिती, पूनम, पूजा, मोनिका, पर्दीप, सुजीद, बहुत अच्छे, बेरी गुड, बहुत अच्छे जल्दी करो चलो मैं बताता हूँ इसका अंसर होगा हान इसका अंसर होगा हाँ, बहुत अच्छे, बेरी गुड, देखो बच्चे मैंने कहा कि जो रियल नंबर रियल नंबर है, वो रेफनल और रेफनल को मिला के बनी है तो बहिया हो, जब रियल नंबर निकली, ओ स्वरी, बार बार वही आता है जब रियल नंबर निकला ही रियल नंबर से है, तो होगा ही, बहुत सिम्पल सी बात है, ऐसे समझ लो जैसे यह भारत देश है मानलो, मैं आपको एक एरिया बता रहा हूं, मैं बना रहाँ, कोई देश का, इसके लिए मैरे उपर कोई कलैम नहीं करना कि नक्षा नगलत बना दिये, मानलो यह भारत देश है, पूरा-पूरा, अब इसके अंदर क्या है? राज्य है इसके अंदर क्या है छोटे छोटे राज्य कितने राज्य है बटा 28 राज्य है ठीक है तो अगर मैं तुमसे पूछू कि उत्तर पर्देश क्या उत्तर पर्देश जो है वह पूरे भारत देश में मतलब है फैला है नहीं न लेकिन अगर मैं तुमसे पूछू क्या भारत इंडिया पूरा भारत लेकिन अब एक्ठी राजी पकड़ों के दो यह पूरा भारत है का नहीं तो बस ऐसे चोटा मोटा समझते चलो थोड़ा मोटा अच्छा रहेगा कि चलो तो यह हो गया मनोज सिंग बेटा फालतु का कमेंट ना करो हां यह रूपेश कुमार नालायक कहां से आ गया भी तुँआ निकल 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 भाई बलक करो इसको तो यह कहरा काजल नंबर दे दो पेटा तुम्हारा जिंदगी ना इसी में बिच जायेगा नंबर लेने में की तो तुम्हें मिले गाभी रुकों में देता हूं कि जिनको पढ़ता है सिर्फ ओहीं जुड़ेंगे यहां पे जिनको फालतु का काम करना वो moly के сохранinary कर वारा हूं जो मैं पढ़ाया हूं पीछे तो धियान से पर लो सिहान से पर लो नहीं तो ऊंतर सिराई आ इससे देख किताब खोलने दो तब मुझे समझ में आए क्या-क्या पढ़ाया था क्या-क्या नहीं जलो पहले चैप्टर में आजाओ जो बच्चे नहीं खोले हैं पहला चैप्टर खोलो परतेक पुडांक एक पूड संख्या होती है जल्दी बोलो आईसे लिखना है अब ऐसी दावंजा यह पूडांक को बोलतें इंटीजर क्या बोलते हैं इंटीजर पूड संख्या का मतलब होता है होल नंबर तो यह बताओ जो एबरी इंटीजर है क्या वो होल नंबर होता है आदिती गुपता, चिराग, अंकिता सिंग, तों भी रूपेस मनू, मनोज, बोलो, कुछ तो बक्को, गलत सही कुछ तो बोलो, पर तेक पूरा अंक, पूर्ड संख्या होती है, जितने भी गदहे बोल रहे हैं न, उनके मैं क्या कहूं, पीर ने दो थोड़ा सा बताता हूं, भी रूप जाओ, देखो बच्चा, पर तेक पूरांक, पूर्ड संख्या नहीं हो सकती है, समझ रहो न, ऐसे समझ लो, कि जो हमारे पीता जी के रिष्टेदार है, नातेदार है, वो सब हमारे रिष्टेदार हुए, हुए न, क्योंकि हमारे बाप के रिष्टेदार है, ल वो हमारे लोग के बाप के रिष्चितार बनेंगे किंषक्द ने हैे कोई कहाँ नहीं जा सकता है समझ रहो कि नहीं हम लोग का आप लोग का ऎसा रियर्लेशन होगा जिसको घरव ले जानते भी नहीं होंगे तो कैसे बनेंगे हां लेकिन बादमा बाप का पूर्वजों का कहा क्या है वो सब बताएंगे तुम्हें समझ रहो तो बस वह ऐसे रहे यहाँ होता है जहां से इनका जनम होता है होल नंबर का यह पुडांक उसके और बहुत पीछे रहता बहुत पीछे रहता है समझ रहे हो ना जहां तक इनकी कोई पकड़ नहीं है कैसे देखो जो पुड़ांक होता है वो माइनस आनंत से सुरू होता है मतलब तुम ऐसे भी कह सकते हो माइनस एक हजार माइनस नौस निन इन बे ऐसे ऐसे करके जाके जीरो होगा तब इधर जाके यह प्लस वन होगा और यह स्कारा महीं से आप यह सरू होती है मतलब इससे पीछे से कोई लेने दन नहीं पीछे से कोई लेना देना नहीं है पूइन संख्या से आगे से मतलब है यह or ना है नहीं आए यह तो वैसे हुआ जैसे हमारे पापा के पापा के बारे के बारे मेंafालाने उनका देखे रहा तो किये रही दंगा जैसदहτα़ परत के हले बात करें अब उनको । बाद को जी हुआ番 पीटा जी को देखे हैं पिता जी के पिता जी को नहीं देखे होंगे और ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो अपने पिता जी के पिता जी के पिता जी को देखे होंगे तो यह तो वही बात हुई बहुत पीछे वाली देखो कोई भी चीज ना ऐसे समझ लो बैवहारीक रूप से कि तुम्हें कभी भूले नहीं अगर पढ़ोगे गड़ित की तरह तब यह गड़ित बड़ी कठी नहीं इससे मुहबत करना सीख लो प्यार करना अच्छे से कंसेप्ट समझो मतलब समझो पूरा निचोड जैसे नीबू देखे हो ना पूरा नीबू लेके मूं में डालोगे ना तो खा नहीं पाओगे मूं फट जाएगा लेकिन अगर नीबू कर रफ निकाल के पीओगे ना तो तुम्हें मिल जाएगा जो मिलना चाहिए बाकी इससे जो होता है माइनस अंद तक होता है लेकिन पूर्ण संख्या जिरो से ही शुरू होती है यह अगर पूछ немного को पूर्ण क전ячिया नंबर रहे हैं इंगलिस में बताएं इंगलिस में बतातो रहा हूं बहिए पुडांग को इंटीजर बोलते हैं इंटीजर यहां से स्टार्ट होता है माइनस इंफिंटी से प्लस इंफिंटी तक होता है इंटीजर लेकिन जो होल नंबर होता है वह जीरो से स्टार्ट होके गया अगली क्लास जिनको बेसिक नहीं आता रात के होगी 9 बजे से सभी बच्चे आना और हां एक बात और सुनो भी जाना नहीं अगर पढ़ना है तो रियल में एक मिनिट इधर सुनो मैं जो बता रहा हूं पहले तो आप सभी सेशन को लाइक करो पहले तो आप सभी जल्दी करे रहोगे तो डेली देख पाओगे दूसरी बात चैनल सब्सक्राइब करे रहोगे तो तुम कमेंट कर पाओगे बिना सब्सक्राइब किये कमेंट नहीं कर पाओगे सबसे अच्छी बात तो यह है मैंने ऐसी सेटिंग कर दिया है कि जो नहीं सब्सक्राइब करा वो कमें मिनिट तक इसका फिक्स टाइम यही है बाकि मैं आठ बजे तक चला देता हूं मेरी खुसी है और जिन को क्लास की नोटिफिकेशन नहीं मिलती है या किसी कारण से नहीं जुड़ पाते हैं वह टेली आप चैनल जाके ज्वाइन कर लोगे फटाफट आपको सारी कलास की नोटिफिकेशन पीडियाप नोट्स जो भी हमारे पास होगा सब मिलेगा तुम्हें समझ गए ना उसकी अलमा आप लोग फ्टाड़ी को इंस्टाग्राम पर जरूर फालू करें क्योंकि इंस्टाग्राम पे हम आपको सारी अपडेट भी देते रहते हैं वीडियो भी आएंगे उस पर लाइप सेशन भी होंगे तो अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हैं तो पीडियर सब्सक्राइब कर सकते हो फेस्टाग्राम ट्विटर जहां जहां हो सकेगा कर ले ना ठीक है जिससे कि हमारे बारे में सारी जनकारी तुम्हें ले दो बताएंगे इस्टाग्राम पर बताएंगे ना पर बताएंगे ना यूट्व पर थोड़ी बताएंगे काल नहीं होगी चलते हैं फिर बहुत धन्यमाद आप सभी को